दोस्तों, विधानसभा का मानसून सत्र आज से प्रारंभ हो रहा है और इसी में आपका नए शिक्षा सेवा चयन आयोग का जो प्रस्ताव है उस पर बहस होगी और यहाँ से भी ये पास होगा। इसके बाद ये जाएगा राज्यपाल के पास, तब जाकर के ये अस्तित्व में आएगा। तो आज अहम दिन है, हो सकता है आज पहली ही बैठक में पहले ही दिन हो सकता है इस पर चर्चा हो और इसको यहाँ से भी मंजूरी मिल जाए। इसके अलावा कुछ यहाँ पर खबरें हैं नए शिक्षा सेवा चयन आयोग से, उसको लेकर के भी हम बात करेंगे। पुराने विज्ञापनों में नए पद शामिल करने का मुद्दा उठाया गया है। साथ ही साथ नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को मिलेगी बड़ी चुनौतियाँ। बेसिक से लेकर के उच्च शिक्षण संस्थानों तक में शिक्षक भर्ती के लिए गठित राज्य शिक्षा सेवा चयन आयोग को सैकड़ों मुकदमे चुनौती के रूप में मिलेंगी। ये मुकदमे उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग और माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के हैं। इन दोनों भर्ती संस्थानों का नया आयोग में विलय हो जाएगा, इसलिए इनके मुकदमे भी नए आयोग को लड़ने होंगे। चुनौतियों के बीच इस आयोग से युवाओं को बहुत उम्मीदें हैं। कुछ महीनों में ये काम शुरू करेगा। इसका मुख्यालय चयन बोर्ड के भवन में ही होगा। नए आयोग के गठन को लेकर के 2019 से काम चल रहा था। इसका प्रारूप तैयार होने के बाद 1 अगस्त को कैबिनेट से इसको मंजूरी मिली है। इस इस हफ़्ते होने वाली विधानसभा की बैठक में अब इसे लाया जाएगा। इसके गठन के साथ ही उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का अस्तित्व खत्म हो जाएगा। इन दोनों संस्थानों में करीब दो दर्जन कर्मचारी हैं। वह सभी नए आयोग में समायोजित किए जाएँगे। इससे ज़्यादा वहाँ पर आउटसोर्सिंग के कर्मचारी काम कर रहे हैं, उनको नए आयोग में लिया जाएगा या नहीं, यह अभी तक स्पष्ट नहीं है। लगभग 700 से अधिक मामले कोर्ट में पेंडिंग चल रहे हैं शिक्षक भर्तियों से संबंधित। तो ये अब नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को जवाबदेही यहाँ पर बनेगी। नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन के इंतजार में साल भर से भर्तियाँ ठप पड़ी हैं और इस दौरान हुई सेवानिवृत्ति के बाद शिक्षकों के हजारों पद खाली हो गए हैं, नए पद खाली हो गए हैं। प्रतियोगी छात्र चाहते हैं कि पुराने विज्ञापनों में नए पदों को शामिल किया जाए ताकि पूर्व में भर्तियों के लिए आवेदन कर चुके अभ्यर्थियों के चयन के अवसर बढ़ सकें। टीजीटी पीजीटी की अगर हम बात करें तो चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर भर्ती के लिए 2022 में आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन के इंतजार में साल भर से भर्ती अटकी हुई है। इस बीच अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में बड़ी संख्या में पद खाली हुए हैं। ऐसे में कई गुना पद खाली हैं। अभ्यर्थियों का कहना है कि साल भर से भर्ती अटकी हुई है, ऐसे में नए पदों को भी पुराने विज्ञापनों में शामिल किया जाना चाहिए। वहीं अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालयों में विज्ञापन संख्या इक्यावन के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर के 1017 पदों पर भर्ती के लिए साल भर पहले आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। ये भर्ती भी नए आयोग के गठन के इंतजार में फंसी हुई है। इस साल जून में महाविद्यालयों में शिक्षकों के रिटायर होने पर सैकड़ों पद खाली हुए हैं। अभ्यर्थियों की ये डिमांड है कि जो ये पद खाली हुए हैं उनको पुराने विज्ञापन में शामिल किया जाए। प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति के मीडिया प्रभारी प्रशांत पांडे का कहना है कि साल भर से भर्तियां ठप पड़ी हुई हैं, ऐसे में नए रिक्त पदों को भी पुराने विज्ञापनों में शामिल किया जाना चाहिए। यह आयोग का गठन होते ही जब पुराने विज्ञापनों की भर्ती प्रक्रिया शुरू हो, उसी के साथ नए पदों के विज्ञापन को नए पदों के विज्ञापन को भी जारी किया जाए ताकि अभ्यर्थियों को अगली भर्ती के लिए इंतजार न करना पड़े। नए आयोग का गठन होते ही इस मुद्दे पर आंदोलन किया जाएगा। तो आज आपका ये जो है विधानसभा का मानसून सत्र शुरू हो रहा है, ये 11 अगस्त तक चलेगा। 11 अगस्त तक आपका ये नया शिक्षा सेवा चयन आयोग फाइनल हो जाएगा और दो से तीन दिन में राज्यपाल साहब की भी इसमें मोहर लग जाएगी, यानी राज्यपाल की भी मोहर लग जाएगी। तो इस मामले में जैसे ही कोई महत्वपूर्ण अपडेट आएगी हम आपको सूचित करेंगे। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ।